हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे इस नए वीडियो में और हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है द हीलिंग हैंड्स। दोस्तों, लास्ट वाला जो हमारा वीडियो था जिसमें हमने इन डिटेल बात की थी कि Cervical Spondylosis होता क्या है, उसके क्या क्या रीजंस होते हैं, क्या कॉजेस होते हैं और उसके क्या सिम्टम्स हमें लोगों में देखने को मिलते हैं। तो गाइज, उसमें मैंने दो बेसिक एक्सरसाइजेस भी बताए थे कि कैसे उन एक्सरसाइजेस की हेल्प से हम जो भी Cervical Spondylosis का NECK PAIN होता है उसको रिकवर कर सकते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक कोई वीडियो नहीं देखा उनके लिए उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। आज का जो हमारा वीडियो है ये उसी वीडियो का सेकंड पार्ट है। तो मेरा आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक पार्ट वन नहीं देखा तो पहले देख लीजिए, क्योंकि उसमें आपको Cervical Spondylosis का सब कुछ इन डिटेल जानकारी मिलेगी, सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो गाइस, जिन लोगों को Cervical Spondylosis की वजह से NECK PAIN हो रहा है और उसमें सबसे मेजर जो सिम्टम आता है वो होता है कि लोगों में उसकी वजह से हाथों में, अ, टिंगलिंग सेंसेशन आ जाते हैं या फिर कभी-कभी हाथ नमनेस फील करते हैं या कभी-कभी काफ़ी लोगों को हाथ में, अ, पेन रहता है। तो आज के एक्सरसाइजेस उन्हीं लोगों के लिए जिनको Cervical Spondylosis की वजह से NECK PAIN हो रहा है या फिर हाथ के जो भी सिम्टम्स है वो हो रहे हैं। तो गाइज, इसके साथ साथ अगर आपको NECK PAIN हो रहा है उसका रीज़न Cervical Spondylosis नहीं है, उसका रीज़न आपका मसल सोरनेस हो सकता है, मसल का ओवरयूज हो सकता है या फिर आपका रॉन्ग सिटिंग पोस्चर हो सकता है। तो गाइज, अगर ये बाकी रीजंस की वजह से भी आपको NECK PAIN हो रहा है तो आज के एक्सरसाइजेस आप लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो भी मैं बताने वाला हूँ फॉर नेक रिलेटेड एक्सरसाइजेस ये सबके लिए कॉमन है। तो वीडियो को पूरा देखिए और अगर जिन लोगों को NECK PAIN हो रहा है उसका रीज़न जो भी हो तो उन लोगों के वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि आपके एक शेयर की वजह से किसी का NECK PAIN ठीक हो सकता है। तो गाइस, चलते और देखते हैं हमारे आज के मैजिकल एक्सरसाइजेस जो करने के बाद आपका NECK PAIN किसी भी रीज़न से हो वो इस एक्सरसाइजेस के बाद खत्म हो जाएगा। तो गाइस, जो हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज है उसको करने के लिए हमें चाहिए होता है एक टॉवेल। तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि Cervical Spondylosis में काफ़ी लोगों को हाथ में नमनेस फील होता है, टिंगलिंग सेंसेशन आ जाता है या काफ़ी काफ़ी हाथ में पेन रहता है। तो उसका रीज़न ये होता है, जैसे हमने लास्ट में डिस्कस ऑलरेडी किया है, बट आज फिर भी मैं आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ कि जब भी हमारा इंटरवर्टेब्रल जो डिस्क होता है उसका वेयर एंड टेयर की वजह से उसका जो, अ, थिकनेस होता है कम हो जाता है और जैसे थिकनेस कम होता है तो हमारे दो वर्टिब्रा एक दूसरे के पास में आ जाते हैं। तो गाइज, इसमें क्या होता है, जो भी वर्टिब्रल फोरामिन होते हैं जिसमें से हमारे स्पाइनल नर्व निकल के हमारे हाथ की तरफ आ जाते हैं, तो उस स्पाइनल नर्व को कंप्रेस कर देता है और उसी वजह से हमारे हाथ में ये सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो अभी इस एक्सरसाइज को आप सेल्फ ट्रैक्शन भी बोल सकते हो। इसमें हम क्या करने वाले, हल्के से हमारे सर को ट्रैक्शन देने वाले ताकि जो भी कंप्रेशन रहेगा वो धीरे-धीरे डिस्ट्रैक्शन के साथ निकलना शुरू हो जाएगा और जो भी हमारे दो वर्टिब्रा होते हैं, जो भी स्पेस कम हो जाता है तो उसको थोड़ा डिस्ट्रैक्शन देगा और जो भी नर्व के ऊपर प्रेशर आ रहा है, कंप्रेशन आ रहा है, वो निकल जाएगा। तो गाइज, इसको करने के लिए आपको क्या करना है, एक टॉवेल हाथ में लेके आपको क्या करना है, हल्के से इसको आपका जो नेक का पोर्शन होता है नीचे का, स्पेशली ये वाला जहाँ पे थोड़ा सॉफ्ट फील होता है, तो इस टॉवेल को वहाँ पे रख देना है, ठीक है। अब आप अगर आप साइड व्यू से देखते हो तो टॉवेल को वहाँ पे पकड़ने के बाद आपका जो हाथ का पोजीशन है वो अभी हल्का सा ऊपर की तरफ लेके जाना है। और जैसे आप टॉवेल को ऊपर की तरफ लेके जाते हो तो धीरे से आपको क्या करना है, नेक में एक्सटेंशन करना है। तो जैसे आप नेक में एक्सटेंशन करते हो तो आप क्या करना है, धीरे से आपको टॉवेल को आगे और ऊपर की तरफ पुल करना है। तो जैसे आप इसको आगे की तरफ पुल करते हो तो आपके नेक में एक डिस्ट्रैक्शन सा फील हो जाता है और उससे हमारे जो भी नर्व के ऊपर कॉम्प्रेशन है वो धीरे धीरे निकलता है। तो अभी आप इसको 10 सेकंड के लिए होल्ड कर सकते हो। जैसे 10 सेकंड हो जाएंगे आप इसको रिलीज कर दो। अभी फर्स्ट आपका जो सेट रहेगा आप इसको होल्ड करो 10 सेकंड के लिए। हम फिर से देखते हैं कि आपको टॉवेल को यहाँ पे पकड़ के हल्के से ऊपर की तरफ पुल करना है और नेक को कंपलसरी एक्सटेंशन में रखना है। आप नेक को नीचे या फिर सीधा नहीं रख सकते, आपको एक्सटेंशन करने के बाद ही वो ट्रैक्शन का फील आएगा, ठीक है। जैसे आप इसका 10 सेकंड होल्ड वाला सेट हो जाता है तो आप इसको काउंट कर सकते हो। जैसे आप 2 सेकंड के लिए इसको पुल करो एंड रिलैक्स, पुल करो एंड रिलैक्स, ओके। तो गाइज ये जो एक्सरसाइज है इसमें हम डिस्ट्रैक्शन करने वाले हैं और जो भी नर्व के ऊपर प्रेशर है उसको कम करने वाले हैं। और एक बात, अगर ये करते टाइम आपको नेक में कुछ भी पेन बढ़ रहा है या फिर हाथ में जो भी आपका पेन है वो बढ़ रहा है तो इनिशियली आप इसको ना करें। आपके जो भी फिजिशियन है उनको एक बार कंसल्ट करें, उसके बाद एक्सरसाइजेस फॉलो करें। तो गाइस जिन लोगों को इसकी वजह से आपको रिलीफ मिल रहा है तो आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो। तो गाइस जो हमारा सेकंड एक्सरसाइज है उसमें हम करने वाले चिन टक। ऑलरेडी जो हमने वीडियो बनाया था लास्ट टाइम जिसमें हमने बात की थी कि जो फॉरवर्ड हेड पोस्चर होता है उसमें हमने चिन टक कैसे करना होता है और वो हमने बताया था कि स्टैंडिंग पोजीशन में खड़े होकर हम इसको कैसे कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस सेम एक्सरसाइज को हम लेट के लाई डाउन पोजीशन में कैसे कर सकते हैं। तो गाइस जिन लोगों को बहुत ज़्यादा सीवियर NECK PAIN है या फिर Cervical Spondylosis की वजह से NECK PAIN हो रहा है तो उन लोगों के लिए अगर स्टैंडिंग में नहीं हो रहा है तो लेट के बेड के ऊपर या फिर सोफे पे कहीं भी लेट के आप इसको कैसे कर सकते हो। तो चलते और देखते हैं कि हमारा लाई डाउन पोजीशन वाला चिन टक कैसे होता है। तो गाइस जो हमारा अभी लाई डाउन वाला चिन टक होने वाला है उसमें क्या करना है, आपको बेड के ऊपर लेट जाना है। अभी आप आपके पैरों को फोल्ड कर सकते हो या फिर सीधा भी रख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। आप कंपलसरी आपको क्या करना है, पिलो को आपके सर के नीचे रखना है। मैं हमेशा ही देखता हूँ कि काफ़ी लोग बोलते हैं कि जो बोलते हैं कि जब भी Cervical Spondylosis हो रहा है, Cervical pain हो रहा है, तो काफ़ी लोग पिलो नहीं लेते। तो गाइस ये सबसे बड़ी गलती हम करते हैं कि हम पिलो नहीं लेते। अगर आपका Cervical Spondylosis का पेन हो रहा है तो उस केस में आप भले आपका पिलो का जो भी हाइट होता है उसको कम ज़्यादा करके एडजस्ट करके ले सकते हो, बट पिलो ना लेना ये सबसे बड़ी गलती होती है। तो हमेशा आप पिलो को ले लो, बट जैसे जैसे आपको कंफर्टेबल होता है वैसे उसका आप हाइट एडजस्ट करके यूज़ कर सकते हो। तो जो हमारा एक्सरसाइज चिन टक होने वाला है उसमें क्या करना है, आप अगर साइड व्यू से देखते हो तो चिन टक में दो चीज़ें होती है। एक तो आपको चिन को हल्का सा आपके चेस्ट के तरफ पुल करना होता है और जैसे आप चेस्ट की तरफ पुल करते हो एट द सेम टाइम आपको आपके हेड को पिलो के ऊपर नीचे की तरफ प्रेस करना है। अगर आप साइड से देखोगे तो अभी मैंने चिन को नीचे पुल किया और धीरे से प्रेस किया, तो इसमें आपका जो भी पिलो होता है थोड़ा सॉफ्ट रखिए, अगर हार्ड रहेगा तो प्रेस नहीं आएगा। तो फिर से एक बार देखिए कि अगर मैंने, मेरा जो नॉर्मल पोजीशन ये है, इसमें मैंने अभी नेक को नीचे की तरफ पुल किया, चिन को नीचे की तरफ पुल किया और हेड को पिलो के ऊपर प्रेस किया। आप इसको होल्ड कर सकते हो एंड रिलैक्स। तो गाइस इसमें गलती क्या होती है, जब भी लोग पिलो के ऊपर प्रेशर देते हैं तो काफ़ी लोग क्या करते हैं, चिन को नीचे नहीं रखते, वो क्या करते हैं चिन को ऊपर रख के ऐसे करते हैं। तो उसमें हमारा जो भी सर्वाइकल का जो भी कर्व होता है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उसमें अगेन प्रेशर आ सकता है सर्वाइकल के ऊपर। इसलिए आपको कंपलसरी चिन को चेस्ट की तरफ नीचे की तरफ पुल करना है और जैसे पुल करोगे तो धीरे से आपको पिलो के ऊपर प्रेशर देना है। जैसे आप पिलो के ऊपर प्रेशर देते हो उसमें क्या होता है कि हमारे जो भी पोस्टीरियर मसल्स होते हैं नेक के, उसमें स्ट्रेंथनिंग होना शुरू हो जाता है और जो भी हमारा प्रेशर होता है सर्वाइकल वर्टिब्रा के ऊपर, स्पाइन के ऊपर, वो एकदम से रिलीज हो जाता है। ठीक है, अगेन मैं फिर से दिखाता हूँ। तो गाइस इसमें क्या करना है, आपको हेड को कंप्लीटली पिलो के ऊपर पुश करना है। अब इसमें और क्या करते हैं लोग, नीचे खींचते हैं और बस नेक को और नीचे की तरफ लेके जाते हैं, तो ये भी गलत है। आपको हल्के से नीचे लेके फिर अगेन पुश करना है। ठीक है, आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपके नेक के ऊपर अच्छा खासा स्ट्रेंथनिंग हो रहा है और एक रिलीफ मिल रहा है। अगर ये करते टाइम फिर से आपको नेक पेन बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो अगेन इस एक्सरसाइज को आप ना करें, फिजिशियन से कंसल्ट करके आप आगे जाके इसको फॉलो कर सकते हो। तो गाइस जो अभी हमारा थर्ड एक्सरसाइज होने वाला है वो होने वाला है हमारे रॉन्ग पोस्चर को करेक्ट करने के लिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारे बॉडी में specially neck pain, lower back pain, जो भी शोल्डर पेन होता है, जो भी हमारे बॉडी में पेन होते हैं उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न होता है हमारा रॉन्ग पोस्चर। तो गाइस जिस दिन आप आपका पोस्चर इंप्रूव कर लोगे उसी दिन आपके बॉडी के सारे पेन निकलना शुरू हो जाएंगे, उसी दिन आपको 50-60% रिलीफ मिलेगा। जैसे जैसे पोस्चर बिगड़ता है वैसे वैसे बॉडी में पेन बढ़ते हैं, जैसे जैसे पोस्चर नॉर्मल लेवल पे आ जाता है, इंप्रूव होता है, वैसे वैसे आपके जो भी बॉडी के पेन होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो हमारा एक्सरसाइज करने से पहले हमारा फोकस होना चाहिए हमारे पोस्चर करेक्शन के ऊपर। तो हमारा जो थर्ड एक्सरसाइज होने वाला है वो होने वाला है हमारे फॉरवर्ड शोल्डर के लिए। तो गाइज ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियो बना के रखे हैं जिसमें मैंने फॉरवर्ड हेड होता है और राउंडेड शोल्डर होते हैं उसको हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पे जाके चेक करो। तो ये थर्ड एक्सरसाइज मैं आपको बताता हूँ, उसमें क्या करना है कि रॉन्ग पोस्चर की वजह से हमारे जो भी स्कैपुला होते हैं, शोल्डर ब्लेड, वो प्रोट्रैक्शन में चले जाते हैं, मतलब आगे की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। जैसे ही वो आगे शिफ्ट होते थे वो सीधा प्रेशर डालते हैं हमारे स्पाइन के ऊपर, हमारे वर्टिब्रा के ऊपर, और फिर अगेन उसमें नेक पेन बढ़ जाता है।
तो जो थर्ड एक्सरसाइज उसमें क्या करना है, हमें जो शोल्डर जो हमारे स्कैपुला है जो आगे की तरफ शिफ्ट है उसको रिट्रैक्शन में लेके आना है, ताकि जो भी नेक के ऊपर एक्स्ट्रा प्रेशर आ रहा है वो कम हो जाएगा और NECK PAIN RELIEF हो जाएगा। तो उसमें क्या करना होता है, आपको सीधा खड़े होना है और शोल्डर को हल्का सा पीछे की तरफ खींच के आपके दोनों हाथों को आपको 90 डिग्री में फोल्ड करना है। तो गाइज अगर आप साइड में से देखोगे तो आपको क्या करना है, शोल्डर को धीरे से एल्बो के साथ पीछे खींचना है। जैसे आप एल्बो को पीछे खींचते हो तो मेरे जो भी दोनों स्कैपुला होते हैं वो रिट्रैक्शन में चले जाते हैं और उससे दो चीज़ें होती हैं, एक तो मेरे जो आगे के एंटीरियर मसल होते हैं चेस्ट मसल वो स्ट्रेच होते हैं और जो भी मेरे अपर बैक के वीक मसल है उसमें स्ट्रेंथनिंग हो जाता है। तो ये आप 10 सेकेंड के लिए होल्ड करो एंड धीरे से इसको रिलीज करो। अब जैसे आप पहले होल्ड वाला कर लीजिए, होल्ड के बाद आपको क्या करना है, इसके रिपीटेशंस करने। तो आप 2 सेकेंड के लिए इसको पुल कर सकते हो and relax, again pull, squeeze करना है बैक को एंड रिलैक्स। तो आप इसके 10 से 12 रिपीटेशंस कर सकते हो और हर रिपीटेशंस के आप 2 से 3 सेट कर सकते हो। तो गाइस अब हम चलते हैं हमारा फोर्थ और लास्ट एक्सरसाइज में। अब ये बेसिकली एक्सरसाइज नहीं है, इसमें आपको कुछ मैं मसाज का टेक्निक बताने वाला हूँ, एक स्मॉल थेरेपी बताने वाला हूँ, जिससे जो भी नेक के ऊपर प्रेशर होता है इसको इंस्टेंट रिलीज कैसे करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, अगर आप पीछे से देखते हो तो आपका बेसिकली क्या होता है, ये जो मसल्स होते हैं नेक के मसल्स वो स्टिफनेस में चले जाते हैं और स्पाज्म में चले जाते हैं, इसलिए वो नेक के जो भी स्पाइन होता है सर्वाइकल उसके ऊपर एक प्रेशर बना के रखते हैं। जैसे सर्वाइकल स्पाइन के ऊपर प्रेशर आता है तो वो NECK PAIN क्रिएट करता है। तो उसको रिलीज करने के लिए आपको क्या करना है, बस आपके जो यह पोस्टीरियर जो मसल्स होते हैं नेक के, उसको क्या करना है, आपको दोनों फिंगर से बस दोनों साइड से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है। अब आपको इसमें क्या करना है, हल्का सा प्रेशर रखना है नेक के ऊपर। जैसे आप इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हो या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, आप किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे जैसे आपके जो भी स्पाज्म होता है वो निकलता है। अभी आपको पूरा एरिया को मसाज करना है, तो आप स्टार्ट करेंगे यहाँ से। तो गाइस ये सेल्फ मसाज टेक्निक है जो हम यूज़ करते हैं NECK PAIN RELIEF के लिए। मेरे काफ़ी ज़्यादा क्लाइंट होते हैं, उनको मैं एक्सप्लेन करते रहता हूँ कि कैसे हम सेल्फ इंस्टेंट प्रेशर रिलीज कर सकते हैं नेक का, ठीक है। अब कुछ लोगों में क्या होता है कि Cervical Spondylosis में ये जो रीजन होता है पीछे वाला, इसमें काफ़ी लोगों को एक सिम्टम देखते हैं कि उनको पीछे से Headache होता है। तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। जैसे आप इसको रिलीज़ करते हो तो आपका जो भी Headache का प्रॉब्लम है वो इंस्टेंट रिलीफ हो जाता है। तो गाइस जिसको आप एक 5 या 10 मिनट के लिए अपने जैसे आपको टाइम मिलता है सुबह शाम, तो इसको हल्के से रिलीज़ करते रहिए। जैसे जैसे आप इसको रिलीज़ करोगे वैसे वैसे आपके जो भी स्पाज्म है एकदम से निकल जाएगा और NECK PAIN कम हो जाएगा।
इसको आप घर पे कर सकते हो, ऑफिस में बैठ के चेयर पे कैसे भी कर सकते हो, इसके लिए कोई लिमिटेशंस नहीं है, आप कभी भी कर सकते हो। तो गाइज I hope हमारा जो भी Cervical Spondylosis के दो पार्ट है, पार्ट वन और पार्ट टू जो आज हमने किया, आपको कंप्लीटली समझ में आए होंगे कि उसके क्या Cervical Spondylosis क्या होता है, उसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। जो भी एक्सरसाइजेस मैंने आपको बताए वो एक्सरसाइज आपको कैसे करने हैं। अगर इसके अलावा आपकी कुछ भी क्वेरीज है, क्वेश्चन है, तो मेरा नीचे नंबर दिया हुआ है, उसके ऊपर आप कॉल करके मैसेज करके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो गाइज अगले वीडियो में हम ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ आएंगे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिए तो अभी कर लीजिए, ताकि हमारी जो भी अभी NECK PAIN और शोल्डर पेन की सीरीज चल रही है उसमें से कोई भी वीडियो आपको मिस नहीं हो जाए। तो गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।